Hello everyone, welcome to my YouTube channel Oxford Classes में आप सबका स्वागत है दोस्तों। जैसा कि हम लोग पढ़ रहे हैं sequence of the tense, sequence of the tense के अंतर्गत हम कालों का क्रम और कैसे हमारा टेंस यूज कर रहा है, कई प्रकार के जो क्लॉज होते हैं जैसे principal clause, subordinate clause, coordinate clause, उनके जितने जितने टाइप हैं वो हम लोग अच्छे से पढ़ रहे हैं। जैसे कि हम आपको थोड़ा सा यहाँ पर छोड़े थे कल काइंड्स ऑफ एडवर्ब क्लॉज में, तो एडवर्ब क्लॉज के कितने काइंड होते हैं ये आप कल देख लिए हैं। मैं एक बार फिर आपको बता देता हूँ काइंड्स ऑफ एडवर्ब क्लॉज। ये अब काइंड्स ऑफ एडवर्ब क्लॉज ये क्या हैं, कितने टाइप के होते हैं, ज़रा इनको एक बार फिर से मैं आपको बता देता हूँ। देखिए दोस्तों, काइंड्स ऑफ एडवर्ब क्लॉज क्या है, जैसे कि आप लोग जानते हैं adverb of time, adverb of place, adverb of manner, ये सब होते क्या हैं, ये किसके अंतर्गत आते हैं, एडवर्ब ऑफ क्लॉज के अंतर्गत, यानी काइंड्स ऑफ क्लॉज के अंतर्गत, यानी कि adverb of time, adverb of place, adverb of time, adverb of place, adverb of reason, adverb of manner, adverb of comparison, adverb of comparison. ये time, place, reason, manner, comparison. तो दोस्तों ये आपके बहुत बार एग्जाम में कभी-कभी तीनों एक साथ दे दिया जाता है, टाइम, प्लेस, मैनर को, या फिर कभी सबको एक साथ दिया जाता है, तो इनको एक क्रम में भी लगाया जाता है जो मैनर, प्लेस और टाइम के क्रम में आते हैं। सबसे पहले जो है मैनर, फिर उसके बाद प्लेस, तब टाइम, तो ऐसी सारी चीज़ें आती हैं। तो जो देखिए टाइम कैसे जानेंगे दोस्तों, टाइम कैसे पता चलेगा, जब हम क्रिया में व्हेन का प्रश्न करते हैं तो हमको टाइम का पता चलता है। जब हम क्रिया में व्हेन का प्रश्न करते हैं या फिर व्हेन जब भी दिखता है हमेशा किसको डिनोट करता है, टाइम को डिनोट करता है। प्लेस वेयर को डिनोट करता है, किसको, वेयर को डिनोट करता है, है ना भाई, किसको। क्रिया में जब वेयर का प्रश्न करेंगे तो हमको जो आंसर मिलेगा वही हमारा वेयर, यानी कि ये किसको डिनोट करेगा, प्लेस को डिनोट करेगा। बस समझ में। आगे देखिए रीजन, व्हाई क्या होते हैं भाई? व्हाई रीजन हमेशा कौन शो करता है? व्हाई शो करता है। कौन? व्हाई। और मैनर कौन शो करता है? हाउ. कैसे? हाउ कैसे, यानी कि आपने यह काम कैसे किया, तो बताएगा सिंसियरली पूर्वक किया, हॉनेस्टली पूर्वक किया, है ना, केयरफुली किया। तो ये क्या होता है आपका एडवर्ब ऑफ मैनर होता है। कंपैरिजन, कंपैरिजन आपको दो वाक्यों के बीच कंपेयर करना होगा, कंपेयर करना होगा, तो ये आपको कंपैरिजन दिखाएगा। बात समझिए, इतनी बातें आपको क्लियर होनी चाहिए कि एडवर्ब ऑफ क्लॉज के अंतर्गत या काइंड्स ऑफ क्लॉज यानी एडवर्ब क्लॉज के अंतर्गत आपको time, place, reason, manner, comparison आदि बातें आती हैं, जो हम लोग एक एक बातें सीखते हैं। पहली बात सीखेंगे एडवर्ब ऑफ टाइम। क्या सीखेंगे दोस्तों? एडवर्ब ऑफ टाइम। ठीक, यानी कि देखिए अब ऐसे समझिए, एडवर्ब ऑफ टाइम ये किसी भी एक्शन के टाइम को शो करता है। एडवर्ब ऑफ टाइम क्या शो करता है? किसी भी एक्शन के टाइम को शो करता है। यानी कि adverb of time shows, shows the action of time, the action of time, है ना, कि वह एक्शन कितने समय हुआ वो आपको ये कौन शो करता है? टाइम शो करता है। कौन शो करता है? टाइम शो करता है। ज़रा समझिए, टाइम यानी कि एडवर्ब ऑफ टाइम के अंतर्गत कौन से कौन से शब्द आते हैं? व्हेन आता है, और कौन आता है भाई? व्हाइल आता है, व्हेन आता है, व्हाइल आता है, और कौन कौन से वर्ड आते हैं भाई? एज आता है, व्हेन इवर आता है, ये when, while, as, where ever आता है दोस्तों, है ना। अपीयर भी आता है या बिफोर आफ्टर भी आता है, बिफोर या आफ्टर। ये सब क्या है भाई आपके एडवर्ब ऑफ टाइम। क्या है? एडवर्ब ऑफ टाइम। बात समझ में है भाई? बिफोर, आफ्टर, ये व्हेन, व्हाइल, एज, व्हेनेवर और बिफोर, आफ्टर, ये आपके एडवर्ब ऑफ टाइम हैं जो आपके एक्शन के टाइम को डिनोट करते हैं। तो ये आपके एडवर्ब ऑफ टाइम है। जरा हम एग्जांपल समझ लेते हैं भाई, एग्जांपल देखते हैं।
When the match was stopped, when the match was stopped, या फिर the match was stopped when it rained, when it rained, it started भाई, स्टार्टेड टू रेन, यानी कि जब बारिश शुरू हो गई तब हमने क्या कर दिया, मैच को स्टार्ट कर, मैच को स्टॉप कर दिया। When it started to rain, जब बारिश शुरू हो गई तो मैंने क्या कर दिया, मैच को स्टॉप कर दिया। तो व्हेन आपको टाइम दिखा रहा है कि मैच कब रुका, जब बारिश शुरू हुई, है ना। जब बारिश शुरू हुई तो मैच रुक गया। तो आपको व्हेन क्या दिखाया, आपका एक्शन ऑफ टाइम, यानी कि एडवर्ब ऑफ टाइम। बात समझ में कि नहीं? चले भाई आगे चलिए देखते हैं। अब आइए एडवर्ब ऑफ प्लेस देखते हैं। ये टाइम आपने देख लिया, एडवर्ब ऑफ प्लेस देखते हैं। एक एक बात अच्छे से सीखिए भाई, बहुत अच्छा टॉपिक है। ये टाइम की बात हो गई, आइए प्लेस की बातें करते हैं। एडवर्ब ऑफ प्लेस यानी कि एडवर्ब ऑफ प्लेस क्या है भाई? एडवर्ब ऑफ प्लेस बताइए ज़रा। एडवर्ब ऑफ प्लेस शोज यानी दिखाता है the action of place. Adverb of place shows the action of place, यानी कि एक्शन ऑफ प्लेस दिखाता है कौन? एडवर्ब ऑफ प्लेस। बात समझ में आई दोस्तों? इसके अंतर्गत कौन-कौन से वर्ड आते हैं भाई? अब प्लेस दिखाने के अंतर्गत कौन-कौन से वर्ड आते हैं? पहले तो आपका वेयर शब्द आता है, वेयर शब्द आता है, और कौन सा आता है? या वेयर इवर आता है, वेयर इवर आता है, ये आता है कि नहीं भाई? वेयर इवर आता है या फिर वेयर आता है, ये दो शब्द आपको प्लेस दिखाने का काम करते हैं। जैसे मैं एग्जांपल से आपको बताऊं, देखिए एग्जांपल देखिए भाई, I looked for you wherever, wherever I could. देखिए भाई, I look for you wherever, यहाँ पर वेयर ईवर क्या कर रहा है, ये आपको स्थान सो स्थान बता रहा है वेयर ईवर। बात समझ में आई दोस्तों? चले आगे, आइए देखते हैं। एडवर्ब ऑफ प्लेस हो गया, एडवर्ब ऑफ टाइम हो गया और एडवर्ब ऑफ रीजन चलते हैं या एडवर्ब ऑफ मैनर चलते हैं दोस्तों। देखते हैं adverb of manner, adverb of manner, आइए इनकी बात करते हैं। अब मैनर क्या होता है भाई? Adverb of manner shows the action of manner. क्या करता है भाई? Shows the action of manner, shows the manner of action, shows the manner of action. Manner दिखाता है उसके कार्यों का मैनर। जैसे कि मैंने कहा था ना कि वह कैसे और कैसे हम पहचानते हैं, हाउ लगा करके। वह कैसे काम किया, सिंसियरली पूर्वक किया, ईमानदारी पूर्वक किया, है ना। ये चीज़ें आपको कौन दिखाता है? एडवर्ब ऑफ मैनर ही दिखाता है। एडवर्ब ऑफ मैनर कैसे इनका पहचानने का तरीका कैसे है भाई, यानी कि एडवर्ब ऑफ मैनर में कौन-कौन से वर्ड प्रयोग किए जाते हैं, ज़रा बताइए, बोलिए भाई। एडवर्ब ऑफ मैनर में जैसे कि मैंने आपको बताया था, एज इफ, एज इफ, देखिए भाई एज इफ कौन-कौन से वर्ड आ जाते हैं एडवर्ब ऑफ मैनर में, मैनर में। पहली बात तो एज आता है, दूसरा एज इफ आता है, तीसरा एज दोज आता है। मैंने क्या क्या बताया भाई? As, as if, as those, या फिर एक वर्ड और आता है in the way, in the way क्या आता है भाई? इन द वे। ये आपको किसमें पूछे जाते हैं? एडवर्ब ऑफ मैनर। तो यानी कि एडवर्ब ऑफ मैनर इसी से ही स्टार्ट होता है, किससे? इसी से ही, एज या एज इफ, एज दोज या इन द वे से स्टार्ट होता है। देखिए मैं जैसे कहूँ example, he seemed, seemed as if, he seemed as if he ही डिसमिस्ड या कह दूं ही वॉज लॉस्ट। क्या कह दूं? ही वॉज लॉस्ट, यानी ही seemed as if he was lost, वह प्रतीत हुआ मानो ही वॉज लॉस्ट, वह खो चुका। क्या? वह खो चुका हो। बात समझ में आई भाई? बात समझ में आई दोस्तों? यानी कि ही seemed as if he was lost, वह ऐसे प्रतीत हुआ जैसे वह खो गया था, वह ऐसे प्रतीत हुआ था जैसे वह खो गया था। तो यानी कि मानो वह खो गया, एज इफ, एज दो, ये सब क्या है आपके एडवर्ब ऑफ मैनर है। क्या है दोस्तों? एडवर्ब ऑफ मैनर है। ठीक, चलते हैं आगे, चलते हैं। अब आगे देखते हैं, प्लेस हो गया, टाइम हो गया, मैनर हो गया, आइए रीजन देखते हैं, एडवर्ब ऑफ रीजन। यहीं पर देखिए एडवर्ब ऑफ रीजन। अब ये क्या है भाई एडवर्ब ऑफ रीजन? अब ये यानी कि वह एक्शन जो कारण शो करता है, shows, shows the action, shows the action behind the, किसके, shows the action behind the action, shows the reason है भाई, shows the reason behind the action, किसके पीछे? रीजन के पीछे जो छुपा हुआ एक्शन होगा वो आपको बत-, दिखाएगा, बताएगा, कारण बताएगा एक्शन के पीछे जो आपका कारण होगा। अब कारण बताने वाले कौन-कौन से शब्द होते हैं बताइए भाई ज़रा, कारण बताने वाले कौन-कौन से शब्द होते हैं बोलिए। देखिए कारण बताने वाले शब्द होते हैं बिकॉज, कौन-कौन? Because, since, since, as, because, since, as, ये सब क्या है भाई आपके कारण बताने वाले शब्द होते हैं। बिकॉज, सिंस, एज या दैट, ये सभी आपके कारण बताने वाले शब्द होते हैं। मैंने क्या कहा, ये रीजन क्या बताता है, एक्शन में छुपे हुए रीजन को दिखाता है, जैसे बिकॉज, सिंस, एज और दैट। ठीक, देखिए मैं जैसे कहूँ, जैसे एग्जांपल दूं, ही work hard, he work hard, hard, वह कठिन परिश्रम करता है because, because he works hard, because he get good या he want, he wants good mark, good mark, यानी कि वह कठिन परिश्रम करता है क्योंकि वह अच्छे मार्क चाहता है, अच्छे नंबर चाहता है। ही या फिर मैं कह दूँ ही वह पास होना चाहता है, he work hard because he want to pass in this exam, वह एग्ज़ाम में पास होना चाहता है, है ना। तो आप कुछ भी कहो कि वह एग्ज़ाम में पास होना चाहता है। देखिए आपको बिकॉज रीज़न बताया कि नहीं, तो जैसे ही आपको ये कारण बताने वाले कि किस लिए वो कठिन परिश्रम करता है, तो पता चल गया कि वो अच्छा मार्क चाहता है। तो आप यहाँ पर ये क्या है, जो एक्शन के पीछे रीज़न है वो आपको किससे पता चलेगा, बिकॉज, सिंस, एज और दैट से। ये शब्द आने वाले हैं जो रीज़न में आपके ये शब्द आते हैं, इनको आप बहुत अच्छी तरह से पहचानते चलिए। देखिए मैनर में आपको एज इफ, एज दोज और इन द वे या एज आता है, प्लेस में वेयर या वेयर इवर आता है, टाइम में व्हेन आता है, वाइल आता है, ये सारे वर्ड आपको मिलते हैं। चलिए भाई आगे चलते हैं। आइए रीजन हो गया, अब एडवर्ब ऑफ कंपैरिजन देख लेते हैं। एडवर्ब ऑफ कंपैरिजन देखिए भाई, एडवर्ब ऑफ कंपैरिजन ये क्या है भाई, एडवर्ब ऑफ कंपैरिजन ये क्या है जरा समझिए, स्पष्ट हुई। इंडिकेट, ये बताता है indicate the comparison of, comparison of quality, indicate the comparison of quality. किसके भाई, ये क्वालिटी के कंपैरिजन को दर्शाता है। किसके, क्वालिटी। आप जैसे कि वह ब्यूटीफुल है तो मैं भी ब्यूटीफुल हूँ, है ना दोस्तों, ये आपको कंपैरिजन दिखाएगा। जैसे मैं बात करूँ इसकी वर्ड की, इसमें कौन-कौन से आते हैं। कंपैरिजन में सबसे पहला वर्ड तो दैन आता है। क्या आता है भाई? बहुत अच्छा वर्ड है जो हर जगह कंपैरिजन के रूप में दैन ही आता है। और या मैं बात करूं दूसरे की, नो लेस दैन, ये भी आता है, नो लेस दैन ये कहीं कहीं भी आ जाता है, लेकिन मैक्सिमम जहाँ पूछा जाता है आपको यही पूछा जाता है। कौन? दैन। देखिए जैसे मैं कह दूं, एग्जाम्पल की बात करूं, it is cooler than, it is cooler than it is yesterday, मतलब it is cooler than it is yesterday. It yesterday की बात कर रहा हूँ तो वाज होगा यस्टरडे। देखिए भाई, इट इज़ कूलर, आज कल की अपेक्षा, मैंने कंपैरिजन करना है, आज ठंडा है कल की अपेक्षा। It is cooler than it was yesterday, यानी कि इट वाज यस्टरडे कल की अपेक्षा आज कूलर है। बात समझ में आई ना? तो इट इज़ कूलर ठंडा है कल की अपेक्षा, दैन इट वाज यस्टरडे। बात समझ में आई ना? तो यानी कि कंपैरिजन हुआ, जितना आज ठंडा है कल उतना नहीं था। बात समझ में आई ना? इसको लिए ये आपका कंपैरिजन हो गया। तो आपने क्या क्या पढ़ लिया भाई? आपने एडवर्ब ऑफ टाइम पढ़ा, एडवर्ब ऑफ प्लेस पढ़ा, एडवर्ब ऑफ मैनर पढ़ा, एडवर्ब ऑफ रीजन पढ़ा, एडवर्ब ऑफ कंपैरिजन पढ़ा। अब मैं एक बार फिर से आपको रिपीट करता हूँ। एडवर्ब ऑफ टाइम के लिए आपने कौन-कौन से वर्ड पढ़े हैं? व्हेन, वाइल, क्या क्या, व्हेन और वाइल पढ़े हैं कि नहीं भाई एडवर्ब ऑफ टाइम के लिए? और एज, व्हेन एवर, ये सारे वर्ड आपने एडवर्ब ऑफ टाइम के लिए पढ़ा। एडवर्ब ऑफ प्लेस के लिए वेयर और वेयर एवर आपने वर्ड पढ़ा जो उसमें प्रयोग किए जाते हैं। और एडवर्ब ऑफ मैनर के लिए आप as, as if, as those ये आपने पढ़ा। बात समझ में आई? As, as if, as those ये आपने किसको पढ़ा? एडवर्ब ऑफ मैनर के लिए। अब उसके बाद एडवर्ब ऑफ रीजन के लिए आपने क्या पढ़ा भाई? रीजन कौन शो करता है, ज़रा सोचिए। एडवर्ब ऑफ रीजन के लिए बिकॉज, सिंस, एज, है ना, बिकॉज, सिंस, एज, ये आपको कौन शो करा, शो किया adverb of reason. Adverb of comparison में आप अभी देख रहे हैं कौन आया, दैन और नो लेस दैन, ये आपका एडवर्ब ऑफ कंपैरिजन हो गया। तो मैंने तीनों चारों पार्ट जो भी थे आपको अच्छे से बता दिए। आइए अब आगे चलते हैं। एक बार यहाँ नोट में लिख लीजिए, नोट में क्या लिखना है? नोट में ये लिखना है कि <clears throat> सबऑर्डिनेट क्लास लिखना है कि सबऑर्डिनेट क्लास जो होता है, जैसे कोऑर्डिनेट क्लास हमेशा किस कंजंक्शन से जुड़ते हैं? कोऑर्डिनेट कंजंक्शन से। और सबऑर्डिनेट क्लास इसी प्रकार से सबऑर्डिनेट क्लास हमेशा सबऑर्डिनेट कंजंक्शन डिनेट कंजंक्शन जंक्शन से जोड़े जाते हैं, जोड़े जाते हैं। बात समझ में आई ना कि सबऑर्डिनेट कोऑर्डिनेट क्लास कोऑर्डिनेट कंजंक्शन से, सबऑर्डिनेट क्लास सबऑर्डिनेट कंजंक्शन से। यहाँ तक बात समझ चलिए, यानी कि हमने चलिए क्लास में प्रिंसिपल क्लास पढ़ा, उसके बाद सबऑर्डिनेट क्लास पढ़ा। सबऑर्डिनेट क्लास में हमने इतनी बातें पढ़ी, subordinate noun clause, subordinate adjective clause और सबऑर्डिनेट एडवर्ब क्लास। एडवर्ब क्लास में हमने time, place, manner, reason, comparison ये सारे चीज़ें पढ़ा। अब आइए कोऑर्डिनेट क्लास देखते हैं। कोऑर्डिनेट क्लास ये आपका बचा हुआ है, कोऑर्डिनेट क्लास देखिए भाई, कोऑर्डिनेट क्लास जैसे कि हम लोग कोऑर्डिनेट मीन्स क्या जानते हैं? समान पदी। क्या जानते हैं भाई? समान पदी। ठीक है भाई, चलिए वह क्लास लिखिए भाई, वह क्लास जो प्रिंसिपल क्लास की भांति, वह क्लास जो प्रिंसिपल क्लास की भांति, जो प्रिंसिपल क्लास की ही तरह, वह क्लास जो प्रिंसिपल क्लास की ही तरह स्वतंत्र, यानी प्रिंसिपल क्लास की बात की तो प्रिंसिपल क्लास कैसा होता है? इंडिपेंडेंट क्लास होता है, तो की ही तरह स्वतंत्र रूप से, स्वतंत्र रूप से प्रयोग किए जाते हैं। प्रिंसिपल क्लास की ही तरह स्वतंत्र रूप से प्रयोग किया जाता है।
किया जाता है। यानी कि ये भी कैसे क्लास होंगे हमारे, इंडिपेंडेंट क्लास होंगे। और इंडिपेंडेंट क्लास हमारा क्या होता है, पूर्ण रूप से स्वतंत्र होता है, उसी को हम लोग प्रिंसिपल क्लास कहते हैं। ठीक, किया जाता है। समान पदी, समान पदी उपवाक्य कहलाते हैं, समान पदी उपवाक्य कहलाते हैं, इसे कहते हैं कोऑर्डिनेट क्लास, समान पदी उपवाक्य कहलाते हैं। बात समझ में आई? चले आगे भाई, देखिए, देखिए example, I went to office, I went to office, I went to office and I dispose of, dispose of, of a lot of, lot of work. बताइए भाई, ज़रा बताइए यहाँ पर, dispose of a lot of work, यानी कि मैं कहाँ गया, मैं ऑफिस गया और, और, और क्या हुआ भाई, ओ डबल एफ होता है, बहुत से काम को मैंने ख़त्म कर दिया, बहुत से काम को निपटा दिया, बहुत सा काम किया। I want to office, देखिए यहाँ पर आपका सब्जेक्ट है, वेंट आपका वर्ब है, है ना, यहाँ पर भी आपका सब्जेक्ट है और खुद का एक वर्ब है, तो यानी कि कंजंक्शन एंड से जड़, एंड से मिलकर जुड़े हुए हैं, एंड से दो क्लास मिलकर जुड़ा हुआ है, देख रहे हैं, ठीक, जिसका ये भी अपने आप में, यानी कि ना तो इससे कोई इसका लेना देना है, ना तो इससे इसका कोई लेना देना है। आप खुद ही देख रहे हैं, I went to office, मैं ऑफिस गया, ठीक है। I dispose a lot of work, मैंने बहुत सारे काम जो है निपटा दिए या ख़त्म किए, पूरा किए। तो ये चीज़ें क्या है, एक दूसरे पर आश्रित नहीं है, समान पदी हैं, दोनों क्या हैं, अपने आप में प्रिंसिपल क्लास हैं। कैसे क्लास है भाई, प्रिंसिपल क्लास है, बात समझ में। लेकिन ये प्रिंसिपल क्लास एक है और ये एंड से लग करके बना हुआ है, तो ये हमारा कौन सा क्लास है, कोऑर्डिनेट, कोऑर्डिनेट क्लास। बात समझ में? कोऑर्डिनेट कंजंक्शन, हमने कहा ना कि सबऑर्डिनेट क्लास सबऑर्डिनेट कंजंक्शन से जुड़ के बनते हैं और कोऑर्डिनेट क्लास कोऑर्डिनेट कंजंक्शन से मिलकर बनते हैं। तो कोऑर्डिनेट यानी समान पदी, देखिए एंड आपको जोड़ने का काम किया समान, तो ये आपको कैसा क्लास हो गया, कोऑर्डिनेट क्लास हो गया। बातें समझ में आई? चलिए भाई आगे चलते हैं।
जैसे मैं कह दूँ, एक और एग्जांपल देता हूँ, he work hard, worked hard but he failed, but he failed. जरा बताइए, ही वर्क हार्ड, वो कठिन परिश्रम किया लेकिन वह फेल हो गया, लेकिन वह फेल हो गया। अब दूर दूर तक देखिए एक दूसरे क्लास का कोई इफेक्ट नहीं है, लेकिन ये हमारा वह कठिन परिश्रम किया प्रिंसिपल क्लास है, अब लेकिन वह फेल हो गया, वह फेल हो गया, बट हमारा कैसा कंजंक्शन है, कोरिलेटिव कंजंक्शन, कोऑर्डिनेट कंजंक्शन है, इसी को हम लोग कहते हैं, ये हमारा कोऑर्डिनेट क्लॉज है, कोऑर्डिनेट क्लॉज है। बताइए भाई, तो एंड बट ये सब क्या है हमारे कोऑर्डिनेट कंजंक्शन है। तो एक बात जानते रहिए कि कंजंक्शन आपको कोऑर्डिनेट क्लॉज के साथ कोऑर्डिनेट कंजंक्शन, सबऑर्डिनेट क्लॉज के साथ सबऑर्डिनेट कंजंक्शन का प्रयोग किया जाएगा, तो आपको ऐसे भाव अपने आप स्पष्ट हो जाएंगे। ठीक है भाई, चलिए अब ज़रा हम बात करते हैं क्लॉज की बात करते हैं, सेंटेंस की बात करते हैं। देखिए, जब दो वाक्यों को जोड़ करके, जब दो वाक्यों को जोड़ करके कोई भी सेंटेंस बनाया जाता है तो कैसे बनते हैं, या तो सिंपल सिंपल तो सिंपल होता है। सेंटेंस हमारे कितने प्रकार के होते हैं, तीन। मैंने क्या कहा भाई, ज़रा ध्यान दीजिए हमारी बातों पर। मैंने क्या कहा, देखिए मैं कह रहा हूँ कि जब दो वाक्यों को जोड़ करके एक वाक्य बनाए जाते हैं तो ऐसे बनने वाले वाक्य तीन प्रकार के होते हैं। मैंने कहा जब दो वाक्यों को जोड़ करके एक वाक्य बनाए जाते हैं तो ऐसे बनने वाले वाक्य कितने होते हैं, तीन प्रकार के होते हैं, सिंपल सेंटेंस, कॉम्प्लेक्स सेंटेंस और कंपाउंड सेंटेंस। सिंपल सेंटेंस मैं यहाँ लिख रहा हूँ, आपको थोड़ी सी लिखने वाली चीज़ है, आप नोट करिएगा अच्छे से, ध्यान दीजिए। यहाँ पर मैंने कहा कि जब दो वाक्यों को जोड़कर, देखिए भाई, जब दो वाक्यों को, दो वाक्यों को जोड़कर एक वाक्य, वाक्य बनाए जाते हैं, एक वाक्य बनाए जाते हैं, तो ऐसे वाक्यों को तो इस प्रकार बन, ऐसे तो इस प्रकार बनने वाला, इस प्रकार बनने वाला या बनने वाले वाक्य तीन प्रकार के होते हैं, तीन प्रकार के होते हैं। पहला simple sentence, simple sentence, sentence. दूसरा कॉम्प्लेक्स सेंटेंस, कॉम्प्लेक्स सेंटेंस। तीसरा कंपाउंड सेंटेंस, कंपाउंड सेंटेंस। ये सिंपल सेंटेंस, कॉम्प्लेक्स सेंटेंस और कंपाउंड सेंटेंस। अब ये क्या है भाई, अब एक एक बात अच्छे से सीखिए कि सिंपल सेंटेंस और कॉम्प्लेक्स सेंटेंस, कंपाउंड सेंटेंस होता क्या है। देखिए सिंपल सेंटेंस को हम लोग साधारण वाक्य कहते हैं, साधारण वाक्य। कॉम्प्लेक्स सेंटेंस को हम लोग मिश्रित वाक्य कहते हैं, मिश्रित वाक्य। और कंपाउंड सेंटेंस को संयुक्त वाक्य, संयुक्त वाक्य या जॉइंट सेंटेंस ये कहते हैं। बातें समझ में क्या कहते हैं, संयुक्त वाक्य। अब मैं एक एक की बात करता हूँ, सिंपल सेंटेंस की बात करता हूँ। देखिए ज़रा, सिंपल सेंटेंस पहले की बात, सिंपल सेंटेंस जिसमें सिर्फ आपको एक प्रिंसिपल क्लॉज या फिर एक डिपेंड इंडिपेंडेंट क्लॉज मिलेगा। मैं सिर्फ प्रिंसिपल क्लॉज, सिंपल सेंटेंस की बात कर रहा हूँ दोस्तों, जिसमें आपको सिर्फ आपको इसकी मैं बात करूँगा तो एक आपको प्रिंसिपल क्लॉज या फिर प्रिंसिपल क्लॉज या फिर इंडिपेंडेंट क्लॉज मिलेगा। मैंने कहा जिसमें सिर्फ आपको प्रिंसिपल क्लॉज यानी कि प्रिंसिपल या फिर प्रिंसिपल को ही हम लोग इंडिपेंडेंट क्लॉज कहते हैं, इंडिपेंडेंट क्लॉज कहते हैं। ये एक आपको प्रिंसिपल क्लॉज या एक आपको इंडिपेंडेंट क्लॉज मिलेगा, वही आपको क्या है, सिंपल सेंटेंस। जैसे मैं कह दूं, यहाँ पर लिखता हूँ I like tea, I like tea, मुझे चाय पसंद है। ज़रा बताइए ये कैसा है आपका, सिंपल सेंटेंस है। I am happy, क्या बात करूं, देखिए दूसरे की बात करूं, I am happy. तीसरे की बात करूं, मीरा मीरा मेक या Meera likes coffee, Meera likes coffee, ये चीज़ें। तो ये आपको कैसा क्लास, कैसा सेंटेंस है, सिंपल सेंटेंस है जिसमें आपको एक प्रिंसिपल क्लॉज या फिर इंडिपेंडेंट क्लॉज आपको मिलेगा, स्वतंत्र क्लॉज मिलेगा। ठीक है, तो ये प्रिंसिपल क्लॉज की सिंपल सेंटेंस की बात हो गई। आइए चलते हैं कॉम्प्लेक्स सेंटेंस या कंपाउंड सेंटेंस देख लेते हैं, तब उसके बाद हम लोग कॉम्प्लेक्स सेंटेंस पर चलते हैं। देखिए किसको, कंपाउंड सेंटेंस, कंपाउंड सेंटेंस देख लेते हैं दोस्तों, तो फिर उसके बाद कॉम्प्लेक्स पर चलते हैं। इसकी मैं बात करूं कंपाउंड सेंटेंस की, कंपाउंड सेंटेंस में यानी कि जैसे मैंने कहा संयुक्त, तो कम से कम आपको दो इंडिपेंडेंट क्लॉज मिलेंगे, इंडिपेंडेंट क्लॉज मिलेंगे दो। ठीक है भाई, दो आपको इंडिपेंडेंट क्लॉज मिलेंगे और उनको हम लोग कंपाउंड सेंटेंस किस कंजंक्शन से जोड़ेंगे भाई, आपको इनको कोऑर्डिनेट कंजंक्शन से जोड़ना होगा। कंपाउंड सेंटेंस को ये यानी कि इसकी कंडीशन ये है कि इसमें आपको दो मुख्य वाक्य मिलेंगे, दो स्वतंत्र वाक्य मिलेंगे, दो प्रिंसिपल वाक्य मिलेंगे, प्रिंसिपल क्लॉज मिलेंगे। और पहली कंडीशन तो ये हो गई। दूसरी कंडीशन ये हो गई कि कंपाउंड सेंटेंस किस कंजंक्शन से जुड़ते हैं, कोरिलेटिव कंजंक्शन से। किससे भाई, कंपाउंड सेंटेंस को कोऑर्डिनेट कंजंक्शन से जोड़ा जाता है। ऐसे मैं लिख दूं कंपाउंड सेंटेंस को कोऑर्डिनेट कंजंक्शन से जोड़ा जाता है, से जोड़ा जाता है। कंपाउंड सेंटेंस को किस कंजंक्शन से, कोऑर्डिनेट कंजंक्शन से जोड़ा जाता है। बात समझ में? अब कोऑर्डिनेट कंजंक्शन क्या क्या है, कोऑर्डिनेट कंजंक्शन क्या क्या है भाई, ज़रा ये समझते हैं कि कोऑर्डिनेट कंजंक्शन क्या क्या हैं। आइए देखते हैं कोऑर्डिनेट कंजंक्शन। अब इस बहुत अच्छा चैप्टर है, बहुत अच्छा टॉपिक है भाई, पूरा आपका सिंथेसिस इसे इसे बना हुआ है। आइए ज़रा देखते हैं कोऑर्डिनेट कंजंक्शन क्या क्या है। मैं बात करूं, इसकी बात चल रही है अभी, कॉम्प्लेक्स की बात मैंने नहीं की, मिश्रित मैंने पढ़ा दिया, कोऑर्डिनेट कंजंक्शन चल रहा है। ठीक है भाई, चलिए कोऑर्डिनेट कंजंक्शन चल रहा है। कोऑर्डिनेट कंजंक्शन ये अब इसकी मैं बात करूं तो कौन-कौन से हमारे कोऑर्डिनेट कंजंक्शन होते हैं, कौन-कौन से कोऑर्डिनेट कंजंक्शन होते हैं, बहुत होते हैं दोस्तों। आइए देखते हैं। Cumulative conjunction, alternative conjunction, adversative conjunction, ये हमारे कैसे कंजंक्शन होते हैं, कोऑर्डिनेट कंजंक्शन होते हैं। जैसे मैं कह दूं cumulative conjunction, cumulative conjunction, cumulative conjunction, ठीक है, क्या है भाई, क्यूमुलेटिव कंजंक्शन। दूसरा अल्टरनेटिव कंजंक्शन, अल्टरनेटिव कंजंक्शन। तीसरा एडवर्जेटिव कंजंक्शन, एडवर्जेटिव कंजंक्शन, ठीक है भाई। और आपका चौथा कौन कौन सा हो गया, क्यूमुलेटिव, अल्टरनेटिव, एडवर्जेटिव और आपका इलेटिव कंजंक्शन। कौन भाई, इलेटिव, इलेटिव कंजंक्शन, ठीक है, इलेटिव कंजंक्शन। ये क्यूमुलेटिव कंजंक्शन क्या है, वृद्धि। क्या होता है भाई क्यूमुलेटिव कंजंक्शन, वृद्धि कारक जिसको हम कहते हैं। अरे भाई वृद्धि कारक, क्यूमुलेटिव यानी कि जोड़ने वाला, जो आपको कम करे, जोड़ने वाला होता है क्यूमुलेटिव कंजंक्शन। अल्टरनेटिव कंजंक्शन बताइए भाई, अल्टरनेटिव कंजंक्शन ये क्या होता है, अल्टरनेट, आपको अल्टरनेट आप समझ रहे हैं, जो एक के बाद एक, यानी कि वैकल्पिक, वैकल्पिक, जो आपको वैकल्पिक आइदर और नीदर नॉर, ये आपको कहाँ मिलने वाले हैं, अल्टरनेटिव कंजंक्शन में। एडवर्जेटिव, एडवर्स बना हुआ है जैसा कि आप लोग जानते हैं, विरोध वाले कंजंक्शन। कौन वाले, जो विरोध प्रदर्शित करते हैं, बात समझ में, विरोध वाले कंजंक्शन जिसको हम विरोध सूचक कहते हैं। इलेटिव क्या होता है भाई, इलेटिव कंजंक्शन आपका परिणाम शो करता है, परिणाम सूचक। बातें समझ में इतना, यानी कि हम लोग देखिए कंपाउंड सेंटेंस पढ़ रहे थे, कंपाउंड सेंटेंस में हमने बताया कि आपको दो इंडिपेंडेंट क्लास मिलेंगे और उन इंडिपेंडेंट क्लास को जोड़ने के लिए हम लोग कोऑर्डिनेट कंजंक्शन का प्रयोग करते हैं। बात समझ में, कोऑर्डिनेट कंजंक्शन का प्रयोग करते हैं और वो कोऑर्डिनेट कंजंक्शन हमारी ये है cumulative, alternative, adversative, illative conjunction. बातें समझ में, इनके द्वारा हम लोग अपने कंजंक्शन यानी कंपाउंड सेंटेंस को जोड़ते हैं। बातें समझ में, अब ज़रा देखते हैं क्यूमुलेटिव कंजंक्शन के अंतर्गत क्या क्या आते हैं भाई।
पहली बात देखिए कौन कौन आता है, एंड आता है, बोथ डॉट डॉट एंड, तीसरा एज वेल एज, क्या आता है भाई, एज वेल एज, चौथा नॉट ओनली बट आल्सो, ये नॉट ओनली बट आल्सो। बात समझ में आई दोस्तों? ये आपके क्युमुलेटिव कंजंक्शन होते हैं। And, both and, both dot dot and, as well as, not only but also, ये आपके क्युमुलेटिव कंजंक्शन होते हैं। बातें समझ में आई? चले भाई बताइए, अल्टरनेटिव चलते हैं। आइदर, आइदर और नीदर नॉर, आइदर और नीदर नॉर, या फिर अदरवाइज, अदरवाइज, या फिर क्या भाई इल्स, या फिर इल्स। ये आपके कैसे हैं, अल्टरनेटिव कंजंक्शन है। कैसे कंजंक्शन है भाई? आइए एडवर्जेटिव देखते हैं। एडवर्जेटिव यानी कि विरोध सूचक। विरोध में सबसे पहला बात तो बट आता है, एट आता है, बट आता है, बताइए भाई, बट आता है, एट आता है, स्टिल आता है, स्टिल आता है, क्या आता है, बट, एट, स्टिल आता है, नेवरदलेस आता है, नेवरदलेस आता है, और क्या क्या आता है भाई ज़रा बताइए, वाइल आता है। ये यानी कि ये सारे वर्ड हैं जो सबसे ज़्यादा बट पूछा जाता है। बट की मैं बात करूं तो बहुत बार एग्जाम में पूछा जाता है एडवर्जेटिव के रूप में। ये सारे वर्ड तो हमारे पूछे जाते ही हैं। ये क्युमुलेटिव आपने देख लिया, अल्टरनेटिव देख लिया, एडवर्जेटिव देख लिया। अब बच्चा इलेटिव, इलेटिव परिणाम, देयरफॉर, देयरफॉर, ये आपका क्या है, देयरफॉर, हेंस, देयरफॉर, हेंस, और कौन सा भाई बताइए इलेटिव कंजंक्शन में, देयरफॉर, हेंस, सो, सो ये आपके कैसे कंजंक्शन है, परिणाम सूचक हैं जो आपको परिणाम बताने का जिम्मा उठाते हैं, परिणाम बताते हैं। ठीक है भाई, देयरफॉर, हेंस, सो, एक वर्ड और आता है फॉर।
तो ये आप जान गए कि हमारा कोऑर्डिनेट कंजंक्शन, कोऑर्डिनेट कंजंक्शन कौन-कौन होते हैं, कॉमुलेटिव, अल्टरनेटिव, एडवर्जेटिव, इलेटिव। ठीक है भाई, तो वृद्धि कारक, वैकल्पिक, विरोध, परिणाम सूचक में आपको इन बातें जानकारी मिली। बस यहाँ मैं चर्चा कर रहा हूँ दोस्तों, अभी जब कंजंक्शन पढ़ाएंगे जब, तो कंजंक्शन में फिर एक बार ये सारी चीज़ें आपको बताई जाएंगी, है ना। यहाँ आप जानते रहिए कि हमारा जो मैंने बताया कंपाउंड नाउन किस किस कंजंक्शन से जुड़ते हैं, तो मैंने कहा कोरिलेटिव कंजंक्शन, तो कोरिलेटिव कंजंक्शन या कोऑर्डिनेट कंजंक्शन हमारा कौन है, कौन है भाई, ये पता चल जाना चाहिए ना, कौन कौन हमारे कोऑर्डिनेट कंजंक्शन है। बात समझ में आई? तो ये सेशन आपका था बच्चा कॉम्प्लेक्स सेंटेंस दोस्तों। आइए देखते हैं, थोड़ा सा उसको भी चर्चा कर देते हैं, वो भी चीज़ें कॉम्प्लेक्स में क्या है। देखिए भाई, कॉम्प्लेक्स की बात करूंगा तो कॉम्प्लेक्स आप वैसे भी जान रहे हैं, कॉम्प्लेक्स मिस होता है मिश्रित। मिश्रित माने यानी कि अभी तक आपको दो इंडिपेंडेंट क्लॉज मिलते थे, अब यहाँ पर एक आपका इंडिपेंडेंट क्लॉज होगा, इंडिपेंडेंट क्लॉज होगा, और आपको एक से अधिक आपको क्या मिलेंगे, एक से अधिक सबऑर्डिनेट क्लॉज। क्या मिलेंगे भाई, सबऑर्डिनेट क्लॉज, सबऑर्डिनेट क्लॉज जो इस इंडिपेंडेंट क्लॉज के अधीन होंगे। यानी कि इंडिपेंडेंट यानी स्वतंत्र यानी प्रिंसिपल क्लॉज आपका एक होगा और सबऑर्डिनेट क्लॉज आपके एक से अधिक मोर देन वन हो सकते हैं। बातें समझ में आई? यानी कि स्वतंत्र क्लॉज एक होगा, प्रिंसिपल क्लॉज एक होगा और आपको एक से अधिक सबऑर्डिनेट क्लॉज मिलेंगे। बात समझ में आई? कॉम्प्लेक्स सेंटेंस की बात करूं, कॉम्प्लेक्स सेंटेंस की बात करते हैं हम, तो ज़रा यहाँ देखिए, अब इसमें आपको ये एक आपको इंडिपेंडेंट क्लॉज मिलेगा, इंडिपेंडेंट क्लॉज, और दूसरा आपको क्या मिलेगा, सबऑर्डिनेट क्लॉज, सबऑर्डिनेट क्लॉज ये। और सबऑर्डिनेट क्लॉज किस कंजंक्शन से जुड़ते हैं बताइए भाई, जरा देखिए। जैसे कि मैंने पीछे भी बताया है सबऑर्डिनेट क्लॉज के कितने पार्ट होते हैं, सबऑर्डिनेट नाउन क्लॉज, सबऑर्डिनेट पीछे उठा के देखिएगा, पीछे जा कर के पढ़िएगा तो हाँ मैंने सारी चीज़ें बताया। सबऑर्डिनेट एडजेक्टिव क्लॉज, और सबऑर्डिनेट एडवर्ब क्लॉज। ये मैंने बातें आपको पीछे बता दी हैं कि इंडिपेंडेंट क्लॉज में आपको सबऑर्डिनेट नाउन क्लॉज भी आ सकती हैं, सबऑर्डिनेट एडजेक्टिव क्लॉज भी आ सकती हैं, उसके साथ सबऑर्डिनेट एडवर्ब क्लॉज भी आ सकती हैं। बात समझ में बोलिए भाई। देखिए जैसे मैं थोड़ा सा एग्जांपल देता हूँ, she will, she will get good marks, good marks, she will get good marks. ये ए ऑप्शन है, ये बी ऑप्शन है, मैं बना दूं ये बी ऑप्शन, यानी कि मतलब ऑप्शन है इट इज सर्टेन। अब मैंने दो आपको क्लास दे दिए, दो आपको क्लास दे दिए, ये आप इसको क्या बनाइए, एक कॉम्प्लेक्स सेंटेंस कैसे बनाएंगे। मैंने कहा she will get good marks एक क्लास है, इट इज़ सर्टेन आपका दूसरी क्लास है, तो आप इसको कॉम्प्लेक्स सेंटेंस कैसे बनाएंगे बोलिए भाई। तो आपको इसमें नाउन क्लास यूज करना है, एडजेक्टिव क्लास यूज करना है, एडवर्ब क्लास यूज करना है। नाउन क्लास कैसे बनता है, एडजेक्टिव क्लास कैसे बनता है, ये पीछे मैंने सारी चीज़ें बता दी हैं। बताइए भाई। तो यदि नाउन क्लास से बनने वाला होगा तो वहाँ पर आपको दैट, what, who, विच, ये सारे कंजंक्शन आपको मिलेंगे। ज़रा मैं इसको कॉम्प्लेक्स से बनाता हूँ, देखिए कैसे बनाता हूँ। It is, it is certain, अब कंजंक्शन हमको क्या चाहिए, यह निश्चित है कि that she will get good marks, get good marks. तो ये दैट कंजंक्शन कौन सा क्लास होता है आपका, नाउन क्लास होता है। तो इट इज सर्टेन, यह निश्चित है कि वह जो है अच्छे मार्क्स पाएंगे। बात समझ में आई? चलिए मैं आपको एक और एग्जांपल देता हूँ। बोलिए एक और एग्जांपल दे भाई, मैं और एग्जांपल आपको देता हूँ। देखिए एग्जांपल पहला, it is fact, it is fact. दूसरा आपका the sun rises in the east. यह तथ्य है कि, यह तथ्य है सूर्य ईस्ट में निकलता है। अब जरा इसको कंजंक्शन से जोड़िए भाई, कंजंक्शन से जोड़िए। कैसे जोड़ेंगे कि it is fact, it is fact that कि the sun rises in the east.
बात समझ में? It is fact that the sun rises in the east. तो ये आपका क्या है भाई? आपका ये प्रिंसिपल क्लॉज है और ये आपका सबऑर्डिनेट नाउन क्लॉज है। ठीक है, क्योंकि नाउन क्लॉज हमेशा दैट, व्हाट, हुम, विच इत्यादि शब्दों से आपको जोड़े जाते हैं। बात समझ में? चले आगे भाई। ये आइए ज़रा हम, ये तो नाउन क्लॉज की बात की, मैंने एडजेक्टिव क्लॉज का आपको एक एग्जांपल देते हैं। देखिए, the boy, the boy came here, the boy came here, he is my, the boy came here, he is my brother या ही इज माई सन। अब ज़रा बताइए भाई, ही इज माई सन, बोलिए अब इसको कैसे करेंगे? ये आपको एडजेक्टिव क्लॉज की विशेषता बतानी है। कैसे बनाएंगे एडजेक्टिव क्लॉज, कैसे बनता है जरा देखिए। दो क्लॉजों को जोड़ना है तो कैसे करेंगे भाई बताइए। He is my son, the boy come here, बोलिए। तो पहली बात सब्जेक्ट पकड़िए, the boy, the boy comma who came here, who came here is my son, is my son. बताइए कोई दिक्कत? The boy is my son, यानी इसी की बात कर रहा है ना, the boy came here is my son, तो यानी कि ही इज माई सन, जो ही है किसकी चर्चा कर रहा है? बॉय की, बॉय की चर्चा कर रहा है ना। तो क्यों ना हम आपको कॉमन कर लेते हैं एक सब्जेक्ट, तो द, द बॉय हमने कॉमन कर लिया, हु केम हियर जो यहाँ आया था, इज माई सन मेरा लड़का है। तो बात समझ में, ये बॉय के लिए सब्जेक्ट यहाँ पर है और हु केम हियर ये आपका नेक्स्ट क्लास है। बताइए कहीं किसी कोई दिक्कत? तो ये आपको देखिए who came here the boy, तो ये आपको एडजेक्टिव की विशेषता बता रहा है, यानी एडजेक्टिव क्लास है। हु केम हियर, हु जैसे लग गया आपका एडजेक्टिव हो गया। बात समझ में आई? चले भाई एडवर्ब क्लास की बात करेंगे तो एडवर्ब क्लास में ही आपको time, place, manner, reason, comparison इत्यादि बातें आती हैं, जो वहाँ पे मैंने अभी पीछे जस्ट आपको बताया है कि टाइम, प्लेस, मैनर कौन-कौन से हमारे शब्द बताते हैं। बात समझ में आई? तो ये था दोस्तों आपका सीक्वेंस ऑफ द टेंस आज फिनिश हुआ। अब नेक्स्ट डे से हमारा नेक्स्ट वीडियो से आपको पार्ट्स ऑफ स्पीच क्या होगा भाई, पार्ट्स ऑफ स्पीच की शुरुआत होगी।
speech. ठीक है भाई, तो ये SEQUENCE ऑफ द टेंस है, आप लोग अच्छे से प्रैक्टिस करिएगा, हम भी प्रैक्टिस करा देंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thanks for watching, thank you.